ओम श्री परमात्मने नमः। Awasthi's Ayurveda anatomy yoga and spirituality channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जिन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया वो कर लें और अपने साथियों से शेयर करें। आज हमारे बीच में हमारी Yoga Trainer Subodh Yadav जी पुनः उपस्थित हैं और वो प्रोटोकॉल के अनुसार जो आसन होने हैं, उन्होंने शुरू में बताया कि वार्म अप एक्सरसाइज या योगा कैसे होता है, योग करने से पहले की स्थिति, उस वीडियो को देखें। उसके बाद वो क्रम से आसनों को बता रही हैं कि खड़े होकर कौन-कौन से आसन होते हैं। आज के क्रम में है त्रिकोण आसन, तो वो प्रारंभ में बताएंगी कि किस-किस को वो आसन नहीं करना है, क्योंकि वो उनको नहीं करना है, वो एक भी स्टेप इसका फॉलो नहीं करेंगे। और फिर उसके बाद बताएंगे कि, कि किस किस को करना है। स्वस्थ व्यक्ति तो सभी कर सकते हैं और जितनी उनकी बॉडी फ्लेक्सिबल हो, लेकिन जो रोगी हैं, किस किस रोग में उसको एडवाइज किया जाता है, प्रेस्क्राइब किया जाता है शास्त्रीय के अनुसार, उसको वो बताएंगी। फिर वो एक बार संक्षेप में विधि बताएंगी कैसे करते हैं। फिर वो जो है उसको स्टेप बाय स्टेप करेंगी। उसके पश्चात मैं उसका एनाटॉमी की दृष्टि से, मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू दृष्टि से और जन सामान्य की दृष्टि से जो है डिस्क्रिप्शन दूंगा। और आप सभी का दिन शुभ हो, मंगलमय हो। आप सभी के स्वास्थ्य की मंगल कामना के साथ अब हम चलते हैं अपनी योगा एक्सपर्ट Subodh Yadav जी की ओर।
लंबी गहरी श्वास के साथ तीन बार ओमकार का उच्चारण करेंगे। आ सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्यो मामृतं गमय। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। हरि ओम।
किन किन को ये आसन, त्रिकोण आसन जो आप सिखाने जा रही हैं, नहीं करना चाहिए,
सबसे पहले किन लोगों को त्रिकोणासन नहीं करना चाहिए? स्लिप डिस्क, जिन्हें स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम हो, डिस्क बल्जिंग की प्रॉब्लम हो, क्रॉनिक बैक पेन हो, उन्हें इन आसनों को नहीं करना चाहिए। पेट से संबंधित गंभीर समस्याओं में भी इन आसनों को नहीं करेंगे। गर्भावस्थाएं वाली महिलाएं भी इन इन आसन को नहीं करेंगी।
और किन किन को ये जो है चिकित्सक या Yoga Trainer एडवाइस देते हैं कि आप इन इन रोगों में कर सकते हैं, सिद्धांतिक शास्त्रीय रूप में उनके नाम गिनाएं।
जिन्हें अपना Belly Fat कम करना हो उनके लिए, जिन्हें उदर को कम करना हो उनके लिए ये आसन बहुत अच्छे हैं। जिन्हें अपने पैर की पिंडली, पंजे, काफ मसल्स, थाई को मजबूत बनाना है उनके लिए ये आसन बहुत ही बेनिफिट है।
जी, और स्वस्थ व्यक्ति तो कर ही सकते हैं, क्योंकि स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य के रक्षण के लिए तो ये बताया ही गया है। अब आप जो है इसकी विधि शब्दों में करेंगे, अभी करेंगे नहीं आसन, संक्षेप में शब्दों में बताएं, फिर उसके बाद जो है उसको करेंगी।
सर्वप्रथम हम सीधे खड़े हो जाएंगे। उसके बाद दोनों पैरों में कंधों से ज़्यादा की दूरी बनाएंगे, अपने कंधे लेवल से ज़्यादा की दूरी बनाएंगे। उसके बाद दोनों हाथ को अपने कंधे के बराबर सामान्य सीधा कर लेंगे। उसके बाद धीरे धीरे उसी तरह से धीरे धीरे हम लोग अपने पैर की तरफ नीचे की ओर त्रिकोण स्थिति में
पार्श्व में जाएंगे,
बगल में जाते हुए नीचे की ओर जाएंगे और चेहरे को, गर्दन को ऊपर की ओर घुमा के रखेंगे। अपने ऊपर वाले हाथ को देखेंगे, दोनों कंधे एक सीध में रहेंगे, पैर पैर उठे नहीं होंगे, पंजे खिसकेंगे नहीं और अपना संतुलन बनाए रखेंगे।
तो ठीक है, तो फाइनल स्टेज में जो है दोनों हाथ एक ही सीध में और 90 डिग्री का कोण बना रहे होंगे पृथ्वी से, और गर्दन भी उसी सीध में होगी इस तरीके से, और पैर और जो है हाथ और शरीर के बीच में एक त्रिकोण सा बनता है, इसलिए इसे त्रिकोणासन कहते हैं। अब आप जो है त्रिकोणासन करके दिखाइए। ये उन्होंने गैप बनाया, कंधे से अधिक बनाया और बैलेंस बनाया, संतुलन बनाएंगे। इसी स्थिति में कुछ सेकंड रुक करके दोनों हाथ देखिए समानांतर, पृथ्वी के समानांतर हैं, यानी कि गर्दन से 90 डिग्री। उन्होंने झुकना चालू किया, एक पैर की दिशा में एक हाथ को ले जा रही, दूसरा हाथ आसमान की तरफ ऊपर धीरे धीरे जा रहा है। ये देखिए उन्होंने पैर को छुआ, पंजे को छुआ और दूसरा हाथ आसमान की तरफ। तो देखिए दोनों हाथ 90 डिग्री का लगभग कोण बना रहे हैं। तो और गर्दन बीच में, उन दोनों हाथों के बीच में 90 डिग्री पे है और एब्डोमेन और थोरैक्स ये भी 90 डिग्री पर है। तो जो हमारा एब्डोमेन है और चेस्ट है ये उस ट्रायंगल का बेस बना रहा है और दो साइड्स जो है एक हाथ बना रहा है इनका जो है और एक पैर बना रहा है। तो वो उनका इस समय का राइट साइड है, राइट लेग यानी कि पूरा लोअर एक्सट्रीमिटी और राइट जो है अपर लिम्ब यानी कि हस्त। तो उनके बीच में और जो है ट्रंक यानी कि मध्य शरीर, इसके बीच में एक ट्रायंगल बन रहा है। और हाथ जो है जितना ज़्यादा ऊपर जा सकता है 90 डिग्री से वो थोड़ा सा इनका और ज़्यादा है क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा है, तो उस ओर है। और देखिए आसमान की तरफ देख भी रही हैं, तो जो हाथ है उसकी जो उंगली है, टिप है, मिडिल फिंगर है, ये उसको देख रही हैं। तो ये फाइनल स्टेज है, पाँच सेकंड से लेके दो मिनट तक करने का अभ्यास लिखा गया है और जो कंपटीशन के लिए तैयारी कर रहे हैं वो उससे ज़्यादा का भी अभ्यास कर सकते हैं। और इस तरीके से फाइनल स्टेज में आई, अब वो पुनः अपनी प्रारंभिक स्थिति की ओर बढ़ रही हैं। तो और ये देखिए उन्होंने धीरे धीरे बढ़ी और उसमें थोड़ी देर जो है रुकेंगी जो है। अब ये जो बैलेंस बनाते हुए रुकी, आगे के स्टेप लीजिए। अब ये उन्होंने दूसरे साइड पे जो है लेफ़्ट साइड में झुकना प्रारंभ किया और लेफ़्ट लेग को लेफ़्ट आर्म से टच किया और जो है ज़मीन तक को भी टच किया और जो उनका राइट जो है हा, हाथ है, हस्त है, जो अपर लिम्ब है, उसको जो है आसमान की तरफ थोड़ा सा आसमान से जो है तिरछा भी है, वैसे उन्हें स्ट्रेट रखना चाहिए, थोड़ा सा आगे लाइए, स्ट्रेट करिए ऊपर आई स्काई की तरफ। तो और जो है 90 डिग्री पे गर्दन है, आंखें जो है इस जो है आसमान की तरफ है, देख रही हैं आसमान को। और इस समय जो ट्रायंगल बन रहा है वो जो है बन रहा है लेफ़्ट लोअर लिम्ब और लेफ़्ट अपर लिम्ब और ट्रंक, ट्रंक का मतलब चेस्ट एंड एब्डोमेन। तो अब इसी स्टेज में वो रहेंगी थोड़ी देर, मैं उनका चारों तरफ से जो है वीडियो लेना चाहूँगा जिससे साधक समझ सकें कि बॉडी की क्या पोजीशन होती है, आगे पीछे दाएं बाएं से, जिससे दिख सके लोगों को। तो एक सेकंड, कुछ सेकंडों के लिए वो इसी में रुकेंगी जिससे बॉडी को चारों तरफ से देखा जा सके, और क्योंकि उसको समझने के उपरांत ही साधक करने का प्रयास करेंगे। ये सैद्धांतिक क्लास है और प्रैक्टिकल के लिए Yoga Trainer और चिकित्सक की बिना परामर्श या प्रेस्क्रिप्शन या पर्चे पे बिना लिखे नहीं करेंगे और योग का एक्सपर्ट को साथ में खड़ा करके करेंगे, क्योंकि इसमें गिरने का डर होता है। ये पुनः अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ रही हैं और वो प्रारंभिक अवस्था में आने से पहले जो दोनों हाथ पृथ्वी के समानांतर है उसमें थोड़ी देर कुछ सेकंड के लिए रुकेंगी, जिससे कि जो है बॉडी स्थिर हो जाए, तब वो अपनी विश्राम की अवस्था में पुनः लौटेंगी। धीरे देखिए पैरों को सिकोड़ना चालू किया और कंधे के बराबर की दूरी की, फिर जो है पैरों को मिला लिया या थोड़ी छः इंच की दूरी भी रख सकते हैं, जैसा उन साधक की स्थिति रहे। और दोनों हाथों को पैरों के बीच में समानांतर किया और विश्राम की अवस्था में पुनः आ गई। तो इस तरीके से ये पूरा एक चक्र हुआ और बहुत ही सुंदर तरीके से उन्होंने किया, बिल्कुल परफेक्शन के साथ, जैसा कॉपी बुक स्टाइल कहते हैं। क्रिकेट के मैच में ये कहा जाता है कि सुनील गावस्कर और जो है हमारे तेंदुलकर जी बिल्कुल से कॉपी बुक स्टाइल में खेलते हैं कि चार, जो चार रन या छः रन के लिए बॉल को स्ट्रोक देते हैं, उसी तरह कॉपी बुक स्टाइल, शास्त्रीय विधि, परफेक्ट विधि से सुबोध यादव जी ने किया, बिल्कुल उसी तरीके से। तो उसको आप लोग ध्यान से बार बार रिवाइंड करके देखेंगे। अब जो है मैं उनसे के पास चलूँगा और सुबोध यादव जी से पूछूंगा कि इसके जो बीच के स्टेप्स थे, पहले तो हमने सावधानियां पूछी थी किन किन को नहीं करना है, लेकिन अब जो स्टेप्स हैं उनमें किस स्टेप पे क्या सावधानी होती है। आपके इसमें वन टू थ्री फोर ऐसे स्टेप्स में डिवाइड कर सकते हैं उसको, तो प्रारंभिक स्टेज से बताती चलेंगी कि क्या क्या सावधानी सा, बिगिनर्स को रखनी है। हाँ बोलें,
सर्वप्रथम हम अपने यथाशक्ति जितना पैर खोल सकते हैं उतना ही, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत कम नहीं, कंधे के बराबर की दूरी तो रखेंगे, कम से कम कंधे के बराबर की दूरी रखेंगे।
कम से कम, और उससे ज़्यादा भी करने का प्रयास कर सकते हैं, लेकिन एक लिमिट के अंदर।
बहुत ज़्यादा पैरों को नहीं फैलाएंगे, बहुत ज़्यादा हम्म, बहुत ज़्यादा पैरों को फैलाने से आपके संतुलन बिगड़ सकता है। दूसरा, जब भी हम त्रिकोणासन में हाथों को जब नीचे बेंड करेंगे, जब नीचे की ओर झुकाव देंगे तो बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। पहले प्रारंभिक अवस्था में घुटने तक ही हाथ जाए, उसके बाद घुटने से नीचे, जैसे जैसे आपका अभ्यास बढ़ता जाए उस तरीके से आप अपने हाथों को पंजे तक ले जा सकते हैं। और अपने गर्दन को आसमान की तरफ नीचे नहीं देखेंगे, जिससे आपका संतुलन बिगड़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
अगर नीचे देखते हैं, ऊपर की देख तरफ देखते हैं तो संतुलन बना रहता है, और फाइनल स्टेज में ऐसा ही बताया गया है कि ऊपर देखना चाहिए। तो बहुत सुंदर आपने बताया।
जी,
तो और दूसरी बात, हाथ की उंगलियों को देखते हैं और आसमान को देखते हैं।
इससे आप एक जगह अपने ध्यान को, जब आप अपनी उंगलियों को देखते हैं जैसा सर ने बताया, उससे आपका ध्यान केंद्रित होगा, स्मरण शक्ति भी बढ़ेगी। फेफड़े, इसमें सबसे ज़्यादा जो अच्छा पॉइंट है, इससे फेफड़े आपके मजबूत होंगे,
और पाचन शक्ति बढ़ेगी, और कमर का जो है movements, flexibility, lateral movement lumbar region में हो रहा है इसमें।
बढ़ेगी,
तो अब मैं ये चाहूँगा कि आप धीरे धीरे एक एक स्टेप करेंगी, उस स्टेप को कुछ एनाटॉमी और मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ एक्सपर्ट कमेंट्स के रूप में मैं दूंगा। तो, तो अभी एक मिनट रुकें। हाँ, अब स्टार्ट करें।
ये देखिए, हाथों को दूरी बनाना चालू किया और 90 डिग्री पे लेटरल साइड एबडक्शन करते हुए वो ले जा रही हैं। ये 90 डिग्री पे रखा, यहाँ थोड़ी देर रुकते हैं, विश्राम करते कुछ सेकंड, पैरों के बीच में गैप बनाना चालू किया। मैक्सिमम जितना बैक गैप बना सकते हैं दोनों पैरों के बीच उतना बनाएंगे, बहुत ज़्यादा कोशिश नहीं करेंगे वरना गिर सकते हैं। तो जितने से संतुलन बना रहे केवल आप उतना करेंगे। धीरे धीरे रोज अभ्यास को बढ़ाएंगे। और एक तरफ उन्होंने झुकना चालू किया तो दोनों लेग में जो है उतना ही गैप बनाएंगे। देखिए ये उन्होंने लंबर रीजन मतलब कटी कशेरुकाओं से फ्लेक्शन कर रही हैं, उस पर जो है गति हो रही है और हाथों को स्थिर रख रही हैं। गर्दन को देखिए मोड़ा आसमान की तरफ, और ये देखिए इनकी एक जो है नेक की मसल स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड बिल्कुल से डोमिनेट हो रही है और दिख रही है, तो यानी कि उसके ऊपर भी उसे भी पूर्ण शक्ति मिलती है। नेक को इस तरीके से पूर्ण शक्ति मिलती है। नेक का भी विकासक है, लेग का विकासक है, आर्म का विकासक है, जो आसमान की तरफ जा रही है उसमें विशेष करके जो है <clears throat> शक्ति लग रही है, तो उसको और ज़्यादा बल मिलेगा। और कटी मतलब लंबर रीजन चेस्ट <clears throat> इसे मिलेगा। और जब वो इन और सारी मांसपेशियों को बल मिलता है, विशेष करके इनको। और लंबर रीजन की जो वर्टिब्री हैं, लंबर जो फाइव हैं, उनमें जो है मूवमेंट हो रहा है, तो लेटरल साइड की तरफ जो है उसमें झुकाव हो रहा है, पार्श्व में झुकाव हो रहा है, बगल में झुकाव हो रहा है, और ये त्रिकोण बना। अब पुनः अपनी स्थिति में आएंगी और दूसरे साइड का करें, थोड़ी देर इस स्थिति में रुकेंगे, फिर से कुछ सेकंड तक अपने को स्थिर करेंगे, बैलेंस बनाएंगे। सेरिबेलम ब्रेन पूरा फंक्शन में है और वो उसके फंक्शन इम्प्रूव हो रहे हैं। और फिर वो दूसरी तरफ झुकी, वही सब चीज़ें हुई। काफ की मसल्स, थाई की मसल्स, और जो लेटरल साइड में एब्डोमेन में मसल्स हैं उनमें उनको शक्ति मिल रही है, बल मिल रही है। तो लेटरल साइड का जो फैट है एब्डोमेन के पार्श्व में जो फैट है वो कम होगा, उसी पे ज़्यादा इस समय एक्शन हो रहा है, सबसे ज़्यादा वहीं पर हो रहा है। और वो फिर पुनः मैं कहूँगा अपनी स्थिति में आ जाएं। तो इस तरीके से ये जो प्रक्रिया है, इसमें जो कमर है, कटी है, उस पर मुख्य रूप से जो है क्रिया हो रही है, पार्श्व में गति हो रही है। और पार्श्व की जो मसल्स हैं वो हैं external oblique, internal oblique, transversus abdominis. ये तीन मसल्स जो है एब्डोमेन पर हैं और उनके ऊपर जो फैट की सबसे ऊपर लेयर है, स्किन से नीचे फैट की लेयर है, और उसके बीच में superficial fascia, skin superficial fascia और उसमें फैट। यहाँ पे डीप फेसिया नहीं होता क्योंकि जो एब्डोमेन गैस बनती है और जो है जैसे प्रेगनेंसी होती है या कोई ट्यूमर हो गया या कोई या पानी ज़्यादा पी लिया आपने, खाना ज़्यादा खा लिया तो फैलने के लिए स्थान चाहिए। अगर डीप फेसिया वहाँ हो जाएगा तो उसको स्पेस नहीं मिलेगा, तो ईश्वर ने वहाँ डीप फेसिया को नहीं रखा है। तो इस तरीके से ये चीज़ एब्डोमेन की होती है। तो पार्श्व की जो लोग कहते हैं ये साइड से मेरा जो है ज़्यादातर ये लेडीज़ को होता है कि देखिए पा, पार्श्व में जो है लाइन्स बन रही हैं, मतलब लेयर के ऊपर लेयर फैट की, तो उसको कम करने में ये पूर्णतः सहायक है। अब मैं जो है इस बीच काफ़ी कुछ जो है हमारे साधक के दिमाग में चल रहा था, और वो क्या चल रहा था जिसको वो बताना चाहेंगी, तो कृपया वो हमारे साधक बताएंगी कि इस बीच उन्होंने क्या नवीन बात सोची जो बिगनर्स को बताने के लिए, वो शेयर करें।
सर्वप्रथम जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है श्वास। ये कोई एक्सरसाइज नहीं है, योगा है। योगा अभ्यास में श्वास की क्रिया बहुत ही महत्वपूर्ण रूप रहती है। तो सबसे पहले आप श्वास भरते हुए अपने दोनों हाथ को रखेंगे, सामान्य करेंगे जैसे पहली स्थिति में थे। जब धीरे धीरे आप नीचे की ओर जाएंगे तो श्वास को छोड़ते हुए जाएंगे, और जब फाइनल पोजीशन में आएंगे तो श्वास की क्रिया प्रक्रिया सामान्य रहेगी। जैसे आप नॉर्मल सांस लेते हैं, श्वास भरेंगे।
मतलब पाँच सेकंड से तीस सेकंड या पूरे दो मिनट तक रुक रहा है तो वहाँ सांस को वो सामान्य कर ले, रोकेगा नहीं, रोकने से चक्कर आके गिर सकता है, कुंभक नहीं करेगा, रेचक पूरक करेगा, पूरक करेगा, रेचक करेगा,
हाँ, किसी भी आसन में श्वास रोकना नहीं, इससे आपको चक्कर गिरने की संभावना, कुंभक नहीं लेना है आपको, सिर्फ श्वास सामान्य करना है। फिर आपको जब इनिशियल पहली पोजीशन में आना, फिर श्वास भरते हुए आएंगे,
फिर सांस भरते हुए लौटेंगे अपनी इनिशियल स्टेज में। यानी कि जब हम कोण कम करते हैं, यानी कि नीचे की तरफ झुकते हैं, तब सांस को छोड़ते हैं, बाहर निकालते हैं, और जब हम फिर पुनः लौट के आते हैं तो सांस को भरते हुए लाते हैं।
छोड़ते हैं, बाहर निकालते हैं, श्वास भरते हैं।
तो ये बहुत ही अच्छी बात बताई। श्वास की गति का और श्वास किस प्रकार लेनी है योग में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। जहाँ नहीं भी डिस्क्राइब किया है तो आप दूसरी पुस्तकों से, शास्त्रीय पुस्तकों से इसको देख लेंगे। कभी-कभी किसी वीडियो में ये बात रह जाती है कि एक्सप्लेन नहीं की गई, लेकिन श्वास को किस तरीके से रखना है ये भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है कि किसको आसन करना है किसको नहीं करना है। जैसे ये इम्पॉर्टेंट है, ऐसे ये भी पॉइंट इम्पॉर्टेंट है कि श्वास को किस प्रकार से भरना है, छोड़ना है, कुंभक नहीं करना, कुंभक किसी भी आसन में नहीं करना है जब तक कि प्राणायाम ना हो रहा हो। और क्या बताना चाहेंगे आप?
किसी भी आसन में जल्दीबाजी नहीं करें, जितना धीरे आप करेंगे उतना ही आपके शरीर के लिए बेहतर है। और किसी भी प्रशिक्षक के अंदर उपस्थिति में करें, किसी डॉक्टर के परामर्श के उसमें करें, क्योंकि किसी भी आसन में जल्दीबाजी दिखाने से आपके किसी और अंग में स्ट्रेन, स्ट्रेस हो सकता है, मसल्स का खिंचाव हो सकता है।
क्योंकि आपकी की स्थिति आप अपने को स्वस्थ मान रहे हो, चिकित्सक ही डिसाइड करता है आपको कौन सा रोग और किस स्थिति में है। Stage first, stage two, stage three और क्रॉनिक, और उसके बाद लास्ट स्टेज होती है। तो वो उसके अनुसार ही चिकित्सक परामर्श करते हैं कि किस स्टेज तक का और कौन सा आसन करना है। इसलिए बिना चिकित्सक और योगा डिग्री या डिप्लोमा होल्डर के या आप कोई भी आसन नहीं करेंगे, वीडियो देख के नहीं करेंगे। वीडियो देख देख के तो आप केवल सैद्धांतिक ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं और प्रयोगात्मक जो करेंगे वो Yoga Trainer और चिकित्सक को शुरू में पास में रख के करेंगे। जब पूरा आप साधक हो जाएंगे वो आपको परमिशन दे देंगे कि अब आप स्वतंत्र कर सकते हैं, तब स्वतंत्र करेंगे। और Yoga Trainer जो है, अगर आप बनारस में हैं तो प्रत्यक्ष रूप से सिखाने के लिए सुबोध यादव जी आप कुछ हेल्प करेंगे उनकी, अगर कोई आपसे कांटेक्ट करता है?
जी, ऑन ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड दोनों ही आप चूज़ कर सकते हैं। जिन्हें भी प्रशिक्षक की ज़रूरत है तो सीधा चैनल के माध्यम से जुड़कर संपर्क कर सकते हैं।
वो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, सुबोध यादव जी से वो डायरेक्ट भी करेंगे। अगर वो योग समझेंगी तो वो उसको करेंगी। चैनल इसमें कोई विशेष मीडिएटर नहीं है, लेकिन चैनल जो है ज़्यादा लोग उसे जान रहे हैं तो इसलिए वो चैनल को कर सकते हैं। लेकिन अगर वो जान गए हैं सुबोध यादव जी को तो उनसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ अब जो है आप जो है सभी की सुख शांति और समृद्धि के लिए प्रार्थना करें।
ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। हरि ओम।
दर्शकों से प्रार्थना है जो नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों से, परिजनों में इस वीडियो को शेयर करें और उनसे सब्सक्राइब करने के लिए कहें, बेल आइकन दबाएं। और ज्ञान है, ज्ञान की गंगा बह रही है, योग का ये मंथ है और हमारे भारत के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र दास मोदी जी का ये संदेश है कि सभी जो है योग के माध्यम से स्वस्थ हों। उन सब के, उन्हीं के संदेश को हम लोग फॉलो कर रहे हैं। आप सब भी फॉलो करिए और योग के माध्यम से स्वस्थ बनिए, निरोगी बनिए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया। Thank you all, thank you, thank you all.